लेकिन साइद पहला मौका होगा जो बिपक्ष का नेता बजट सेशन में बजट से भागा हुआ है वो कहना था तो बजट में अपनी सारी बातों को कहते वो भी आप लोगों के माध्यां से जन्मानस में बात जाती उसको नग करके आज वो जात्रा पर निकले हैं नमस्कार आप देख रहें नीज फोर नेशन मैं हूँ आपके साथ नरुतम सिंग बिहार के पुर्व डिप्टी सीम और नेता परतिपच तेजस्वी प्रसाद यादो जन्विश्वास स्यात्रा पर होए वो पिर बिहार का भर्मन कर रहे हैं इसको लेकर बिहार में सियासत भी काफी तेज है पुर्व मुखमंत्री जितारा मांजी ने तेजस्वी आदो पर हमला बोलते हुए ये कहा कि ये पहली बार हो रहा है कि कोई बजट सेशन में नेता बिरोधी दल भाग नहीं ले रहे हैं वो बजट सेशन से गाइब हैं अगर उनको बात ही कहना था तो मीडि कर रहे हैं कि हमने सिच्चकों का निउक्ति किया ये तो नितीज कुमार का फैसला था क्या कुछ करें बिहार के पुर्व मुखमंत्री जितारा मांजी सुनवाते हैं आपको इस वीडियो में आज यहां से एक परचार गाली भी निगत होगी और पटना के आसपास के अगल बगल टोलों में 22 तारी के साम तक लोग परचार करेंगे कि 23 तारी को बापू सवागार में होने वाली जो गरीब चेतना रहली है या पंचाय तस्तरीय कार संबेलन है उसमें सब भाग लें तो इसके लिए आज यह गाली जा रही है और उसको हम लोगों ने हरा ज्हंडा दिखलाया है हम उमीद करते हैं कि बापू सवागार में तो यह देखिए प्रसाद जी निकालने है वेक्तिगत मामला है उनका हम लोग नहीं कर सकते हैं लेकिन जहां तक हमारा अनुभव है राजनीत का 44 साल से हम राजनीत में हैं लेकिस साइद यह पहला मौका होगा जो वीपक्ष का नेता बजट सेशन में बजट से भागा हुआ है वो कहना था तो बजट में अपनी सारी बातों को कहते वो भी आप लोगों के माध्यम से जन्मानस में बात जाती उसको नग करके आज वो जात्रा पर निकले हैं तो मैं समझता हूँ कि ये जमुरियत के खिलाफ बात रोने किया है और रही बात जो इसू उठा रहे हैं वो कह रहे हैं कि 17 महिना में हमने सब काम किया लगता है बिहार का मुखमंती ते ऐसी प्रसाद ही थे इसका मतलब है कि समिधान का उनको ज्यान नहीं है कि मुखमंती होता है वही समझ रहा हूगा वरना इन विहार के सब लोग समझ रहे हैं इसी बात है जो डिप्टी चिप मिनिश्टर है वही चिप मिनिश्टर होता है क्या एक प्रशार करना चाहते हैं तो यह क्या प्रचार करना चाहते हैं तो इसका मतलब है अपनी गलती को और प्रगाल करने के लिए गलत जो नसमझने वाले लोग हैं उनी के नजी के इसी बात बोल रहे हैं हम समझते हैं यह समिधान का दोन तरफ से एक तो उनको ग्यान नहीं है जो ऐसा कर रहे हैं अब दूसरी जो विधान सवा का बजट सत्र छोड़ करके जो पा अगर उनको बात ही जनता तक पहुंचाना था तो वो आप लोगों के माध्यम से विधान सवा में भी बोल कर जनता तक जन्मानस तक अपनी बात को पहुंचा सकते थे लेकिन विधान सवास के सेशन से गैब नजर आ रहे हैं और क्या कुछ कहना था जी तरह मान जी का आपने सुना अभी तक लिए बस इतना ही आप बने रहें नीश पोनेशन के साथ